हेलो भीरिवन स्वागत है आप से लोग का स्टेड़े 55 में आज मैं आप से लोग को चक्रविधी प्याज यानि कंपाउंड इंट्रेस्ट ट्रिक के माध्यम से बताएंगे मात्रेक लाइन में आपको क्या जाएगा एंसर आ जाएगा तो आज जो मैं सवाल जितने बताऊंगा जितने important सवाल हैं उन्हीं को बता रहा हूँ जैसे देखें important सवाल काने का मतलब आप अपने किताबों में देखोंगे आपके सवाल में क्या जो rate होता है वह 5%, 6%, 10%, 12% जितने आप rate टिक देख रहे हैं इन्हीं पर पूछता है अक्सर आप देखेंगे 5%, 6%, 10%, 12% अब आपका जो year होता है वह 2 year या 3 year यही अधिकतर आपके प्रस्ण पूछा जाते हैं 2 year का आप चक्रिधी ब्याज गात कीजिए या 3 year का चक्रिधी ब्याज गात कीजिए 5%, 6%, 10%, 12% तो यह जो chart है या तो आप screen shot ले लिजिए वरना कल जो है इससे बड़ा भी chart में आपको बताऊंगे यानि 5 year का भी रहेगा इधर आपका 20% का भी र principle जिसे हिंदी में क्या काते हैं मूलधन पी इंटू और रेट को क्या काते हैं दर तो पी इंटू आर बटे क्या है सव है मात्रेक लाइन में ऐसे प्रशनाएंगे जैसे दिखे यहाँ पर आप 5% अगर रेट पूछा है कितने साल के लिए 2 साल के लिए तो यह कितना आप य 1706 इसी तरह से अगर रेट 6% हो एक साल के लिए पूछा है तो 6 याद करनेंगे दो साल के लिए पूछा है तो 12 X 3 6 याद करनेंगे आपका 3 साल के लिए पूछे 19-10 लिंगे अब अगर 10% रेट हो अब पूछा हो कितना दो साल के लिए किस लिक याद कलेंगे 10% rate हो 3 साल के लिए पूछा हो 33 दस लो एक याद कलेंगे इस तरह से जितना rate टेक है उसे आप याद कलेंगे अब देखे सवाल कैसे आता है माले जी प्रिंसिपल आपका कितना 400 दिया हुआ हो प्रश्ण में rate आपका 10% हो time आपका कितना हो 2 साल हो यहाँ पर देखे इसी पर हम रखकर आसानी से स्थाल्प कलेंगे यहाँ पर पहला प्रश्ण है आपके प्रश्ण में principle दिया राता है 400 दिया है rate आपका कितना है 10% तेहां पर आपके परस्ट में कितना दिया है दो साल को देखना है यहां से रेच और टाइम देखकर यहां पर आपको असानी से सवाल को साल्ब करना है दो दिया है तो 10 परसंट का है यहां परसेंट आपने देख लिया, टाइम आपका कितना है, दो साल, यहाँ पर देखिए, दो साल, दो साल आपका इसमें आएगा, तो दस परसेंट, दो साल के लिए, तो आपको 21 याद रखना है, कितना 21, वही 21 आपको क्या, यहाँ पर रख देना है, नीचे में देखिए, बटे सब था तो बटे सव आप कर देंगे अब देखिए इससे आप आसानी से काट कर सरल कर लेंगे 2-0 से 2-0 कर जाएगा 4 का गुड़ा 21 में करेंगे 4-1 के 4 हो जाएगा 4-2 कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा यानि यह आपका कितना 84 आ चुका है यही आपका finally क्या हो जाएगा answer हो जाएगा अगर आपके सवाल में principal 400 दिया हुआ rate 10% दिया है time 2 साल दिया है और आपसे पूछे compound interest बताइए compound interest कितना होगा 84 आ जाएगा इस तरह से सवाल लगेंगे दूसरा प्रशन आप लोग ध्यान से समझेए दूसरा सवाल देखिए इसमें जो principal है 1000 है rate आपका 5% है time आपका कितना है 3 साल तो इसी पर हम रखकर आसानी सिसको भी साल करेंगे यहाँ पर 1000 प्रिंसिपल है तो 1000 लिख लेंगे इसके बाद इन 2 का चिन है तिन 2 का चिन लगाएंगे यहाँ पर देखिए अब देखिए rate आपका कितना है rate आपका 5% है कितने साल के लिए 3 साल के लिए तो 5% है देखिए 3 साल के लिए कितना है यहाँ पर 5% है 3 साल के लिए 5 परसेंट 15.76 है तहाँ पर हम लोग कितना लिखेंगे 15.76 कितना 15.76 अब नीचे आप कितना लिखेंगे बटे में 100 कर देंगे कितना बटे में 100 20 से इसका भी 20 कर जाएगा अब इसमें देखिए आपको गुड़ा करना है तो यही आपका क्या finally answer हो जाएगा जब इसमें 10 से गुड़ा करेंगे जो यहाँ पर 10 मलो है यहाँ पर आ जाएगा क्या गुड़ा करने पर 10 मलो दाहिनी साइड भागता है तो 10 है तो 10 से गुड़ा रेट 5% है टाइम आपका 3 साल है तो compound interest कितना होगा तो compound interest 177.6 होगा असा करता हूँ आपको सवाल जोड़ स्वाज में आ रहा होगा तो ये चार्ट सबसे पहले आप लोग याद कलीजिए आज मैं आपको बस इतना ही बताऊंगा जिसे आप confusion नहों अगर आप थोड़ा थोड तो डेली आपके practice मजबूत हो चाहिए जाएगी इस चार्ट को आप याद कलेंगे जितने important हैं और उस पे आप क्या 5-10 प्रशना practice करेंगे तो इसी परकार के मददफुल वीडियो पाने के लिए चैनल को जोर सस्काइब कर लिजिएगा वीडियो को like और share करना न भूलिए धन्यवाद